अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस वीडियो के अंदर जो है वो canva का एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन जो है वो मैं आप लोगों को दूंगा और इसके अलावा ट्राई करूंगा कि एक सिंपल जो है वो gig image design करके इसके बेसिकली जो एलिमेंट्स हैं, जो जो इसके अंदर खसूसियात हैं canva के अंदर, वो आप लोगों को बता सकूं। क्योंकि मोस्टली जो मेरे स्टूडेंट्स होते हैं उनको photoshop की इतनी नो how नहीं होती, तो मैं इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर जो है वो कोशिश करूंगा कि एक प्रोफेशनल पिक्चर बनानी जो है वो आप लोगों को सिखा दूं। तो स्टार्ट करते हैं canva dot com। ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन जो है वो आप लोगों को ऑलरेडी मैं दे चुका हूँ। इसके अलावा कुछ प्रीवियस वीडियोस भी जो है वो मेरी पड़ी हुई हैं canva के ऊपर, जिसमें मैंने इसमें मुख्तलिफ जो ऑप्शंस यूज़ होती हैं उनके बारे में जो है वो ब्रीफली डिस्कस किया है। तो अगेन जो है वो यहाँ पे कुछ चीज़ें जो मैं दिखा रहा हूँ, अभी कुछ इन्होंने लेटेस्ट इसके अंदर इम्प्रूवमेंट्स भी जो है वो की हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अभी मैं होम बटन में हूँ तो होम में आप लोग देख सकते हैं create your own create your own designs, मुख्तलिफ डिज़ाइंस टेम्पलेट्स जो है वो पड़े हुए हैं। ये ऑलरेडी जो प्रीवियस डिज़ाइंस के ऊपर काम किया वो आ रहे हैं, लोगोस मुख्तलिफ आ रहे हैं, फेसबुक पेज कवर्स बहुत अच्छी तर, अच्छे तरीके से आप लोग यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी जो इमेजेस यूज़ हुई हैं इन्हीं इमेजेस को चेंज करके, टेक्स्ट को चेंज करके आप लोग फेसबुक कवर्स यहाँ पे बना सकते हैं। फेसबुक पोस्ट आ रही है, इंस्टाग्राम पोस्ट, यूट्यूब थंबनेल्स, इसके अलावा भी बेतहाशा चीज़ें जो है वो यहाँ पे पड़ी हुई हैं। देखने में हमें ये बिल्कुल सिंपल सा जो है वो एक platform लग रहा है, लेकिन जब इसको हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं करते हैं और जब इसकी ऑप्शंस देखते हैं, डिज़ाइंस देखते हैं, तो ये आ, किसी भी तरीके से लाइक हम लोगों को नहीं लगेगा कि photoshop से लाइक हम लोग कम प्रोफेशनल पिक्चर जो बना सकते हैं। ऑफ कोर्स photoshop के अपने प्रोस एंड कॉन्स हैं। वहाँ पे जो प्रोफेशनल इमेज या जिस जिन टूल के साथ हम लोग काम कर रहे होते हैं वो यहाँ पे तो नहीं कर सकते, लेकिन बिगनर्स के लिए ये बहुत एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसके अलावा ऑल योर डिज़ाइंस, जितने भी डिज़ाइंस होंगे, जो टेम्पलेट्स बनाए होंगे, फोटोज़, ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पे होंगी। मेन चीज़ जो इसमें आप लोग देख सकते हैं, सबसे पहले डिज़ाइन स्कूल्स की मैं बात करूंगा। अगर canva से रिलेटेड आप लोग जो है वो डिफरेंट कोर्सेज करना चाहें तो ये डिज़ाइन स्कूल के अंदर जो है वो इनके कुछ कोर्सेज पड़े हुए हैं। आ, अगर आप इनमें से जैसे एग्जांपल किसी भी एक कोर्स के अंदर जो है वो एनरोल होते हैं, कोर्स करते हैं, तो बहुत अच्छी वीडियोस इनकी जो है वो पड़ी हुई हैं और प्लस हर लेसन के साथ इन्होंने जो है वो डिफरेंट एक्टिविटीज़ जो है वो दी हुई हैं। तो आप लोग वही चीज़ जो है वो सीख के उसको जो है वो नेक्स्ट एक्टिविटी के अंदर जो है वो उसको परफॉर्म भी कर सकते हैं। तो जैसे आप लोग एक्टिविटी के ऊपर जो है वो क्लिक करते हैं, स्टार्ट एक्टिविटी, तो आपके पास एक टेम्पलेट आ जाता है और उसके ऊपर जो है वो आप लोगों ने काम करना होता है। तो यहाँ से भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से इसको जो है वो लर्न कर सकते हैं और इसके बारे में इन डेप्थ नॉलेज जो है वो हासिल कर सकते हैं। तो जैसे कि ये अभी like lesson eight dial down your data, ये एक टेम्पलेट बना हुआ है और ये जो नेक्स्ट स्लाइड्स वगैरह के हवाले से ये बना हुआ है, तो इसको डिज़ाइन अगर करना हो तो हम लोग कैसे कर सकते हैं। ये तो लाइक आप लोग अभी आ, ये जो इनका स्कूल है बेसिकली डिज़ाइन स्कूल, इसमें आप लोग जाएंगे तो वहाँ पे आप लोग जाके इसको जो है वो चेक कर सकते हैं। तो मैं दोबारा Canva पे आता हूँ। इसी तरह यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्रिएटर टीम। इसमें बेसिकली क्या होता है कि आप लोग आपस में जो भी डिज़ाइन वगैरह जो है वो बनाया होगा वो आप लोग आपस में भी शेयर कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल यहाँ से आप लोग अपने टीम मेंबर्स जो है वो इसमें ऐड कर लें ईमेल्स के ज़रिए। उसके बाद जस्ट एग्जांपल अगर किसी एक बंदे ने जो है वो कोई भी डिज़ाइन बनाया है तो वो सबके साथ शेयर हो जाएगा। जो भी उस टीम के अंदर होंगे वो उसके में अपने अकॉर्डिंग जो है वो चेंजेस वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये एक बहुत पावरफुल चीज़ है इसके अंदर, Canva के अंदर, कि आप लोग अपने टीम मेंबर्स भी जो है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा फोल्डर ट्रैशेस वगैरह ये इन चीज़ों को डिस्कस लाइक आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे तो डिस्कस करने का उनको फ़ायदा नहीं है। अब मैं आता हूँ क्रिएट अ डिज़ाइन के ऊपर और मैं क्या करता हूँ कस्टम डायमेंशन की जो है वो बात करता हूँ। एक गिग इमेज जो है वो हम लोग डिज़ाइन करते हैं जिसकी डायमेंशन 550 मल्टीप्लाई 370 होती है। यहाँ पे आप लोग मुख्तलिफ देख सकते हैं ऑप्शन पिक्सल में, इंच में, मिलीमीटर, सेंटीमीटर में मौजूद है, लेकिन अभी हमें जो है वो पिक्सल के अंदर एक image design करनी है। इसको जो है वो आप लोगों ने अपना जो भी रिक्वायर्ड डायमेंशन होगी वो पुट करने के बाद क्रिएट अ डिज़ाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। जी, अब आपके पास ये पेज जो है वो लोड हो चुका है, कैनवस भी इसको जो है बोल सकते हैं, जिसके ऊपर जो है वो आप लोगों ने बेसिकली अब काम करना है। ये इमेजेस वगैरह का सारा काम जो है वो आप लोग करेंगे। तो ये अब देखें मुख्तलिफ डिज़ाइन इस इन्होंने क्या किया है, ऑटोमेटिकली जो है वो आपको दिखाना शुरू कर दिए हैं कि आप लोग इस तरह के डिज़ाइन या टेम्पलेट्स भी जो है वो बना सकते हैं यहाँ पे। तो इसको करने का तरीका क्या होता है, बेसिकली सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर दें और वो यहाँ पे आपके पास जो है वो लोड हो जाएगा। और उसके बाद आपने क्या करना है, जो जो एलिमेंट जो चीज़ जो है वो चेंज करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक डबल क्लिक करते जाएंगे और उनको सिलेक्ट करके डिलीट करते जाएं या चेंज करते जाएं। तो इन डिज़ाइंस को भी हम लोग जो है वो यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ अभी मैंने जो आप लोगों को करवाना है, मैं आप लोगों को बिल्कुल स्टार्ट से जो है वो लेके चलूँगा। तो फर्दर जब आप लोग वो ऑप्शन सीख लें तो आप लोग इन डिज़ाइंस के ऊपर भी जो है वो मुख्तलिफ डिज़ाइंस के ऊपर जो है वो काम कर सकते हैं।
तो भी मैं क्या करता हूँ सबसे पहले जैसे एग्जांपल मैं फेसबुक मार्केटिंग के लिए जो है वो गिग बनाना चाह रहा हूँ तो मैं पिक्साबे पे जाता हूँ। पिक्साबे पे जाके मैं लिखता हूँ फेसबुक। फेसबुक मार्केटिंग भी लिख सकते हैं या जो भी आप लोगों का जो है वो दिल करे आप लोग पिक्साबे पे जाके इमेजेस देख सकते हैं। ये डिफरेंट इमेजेस हमारे पास जो है वो लाइक फेसबुक से रिलेटेड जो है वो आ चुकी हैं। तो इनमें से अब आप पे डिपेंड करता है कौन सी चीज़ जो है वो आप लोग यूज़ करना चाहें। आ, कोई भी इमेज जो है वो मैं एक रैंडमली यहाँ से जो है वो इमेज पिक कर लेता हूँ। जस्ट एग्जांपल इस इमेज को मैंने पिक किया, ये एक इमेज जो है मेरे पास आ गई है। इसको ये फ्री डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देंगे, डाउनलोड, और उसके बाद आपसे पूछेगा आप लाइक रिबोट तो नहीं है, सिंपली उसको जो है वो टिक कर दें। अगर कैप्चा आ जाए उसको फिल कर दें और डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर दें। आ, तो ये मेरे पास एक जो है वो इमेज डाउनलोड होगी। अब मैं दोबारा जो है वो Canva के ऊपर आता हूँ। तो सबसे पहले Canva में आप लोग सबसे लास्ट पे ये ऑप्शन होती है अपलोड की, इसके ऊपर क्लिक कर दें और अपलोड एन इमेज के ऊपर जो है वो क्लिक कर दें। और नेक्स्ट आपने क्या करना है, डाउनलोड में जो है वो आपके पास इमेज आ चुकी होगी, उस पर जो है वो डबल क्लिक कर दें, इमेज जो है वो लोड होना शुरू हो जाएगी। मीनवाइल जब तक ये लोड हो रही है तो आ, मैंने इवन बहुत बड़े बड़े कोर्सेज भी जो है वो किए हैं आ, जो कि लाइक एड से रिलेटेड या डिज़ाइन या किस आ, और भी रिलेटेड है, जिनके अंदर लाइक मोस्टली लोग होते हैं जो photoshop वगैरह जिनको नहीं पता होता, तो उसमें भी प्रैक्टिस जो है वो आपको Canva के ऊपर ही करवाई जाती है। तो अभी आ, ये इमेज जो है वो अपलोड हो गई थी, तो उसके बाद सिंपल मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आ गई है। तो अब ये आप लोग क्या कर सकते हैं, ये कोनों से पकड़कर इसकी जो है वो पिक्चर की सेटिंग के अकॉर्डिंग जो है वो इसको सेट कर लें, जहाँ पे भी आप लोग जो है वो करना चाहें। और जैसे एग्जांपल ये इतना सा पार्ट जो है वो मैंने इसका जो है वो इसमें लगा लिया है। अब नेक्स्ट क्या है, बेसिकली बैकग्राउंड आप लोग उस टाइम यूज़ कर सकते हैं अगर आप बैक एंड पे ये इमेज वगैरह कोई चीज़ जो है वो नहीं लगाना चाहते। वीडियोस में हमने नहीं जाना, आगे फर्दर जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें हमने एलिमेंट्स या टेक्स्ट के ऊपर काम करना है। आप लोग खुद से यहाँ पे ये मुख्तलिफ इमेजेस भी जो है वो सर्च कर सकते हैं। जस्ट एग्जांपल यहाँ पे फेसबुक लिखें, या मैंने ये लास्ट टाइम जो है वो इमोजीज जो है वो सर्च किए थे, तो इमोजीज भी आप लोग जो है वो यहाँ से जो है वो सर्च कर सकते हैं। ये डिफरेंट इमेजेस हैं।
एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है इमेजेस या ये एलिमेंट्स वगैरह वो यूज़ करने हैं जो फ्री हैं। जिनके साथ ये क्राउन आ रहा है या ये डॉलर अमाउंट जो है वो लिखी हुई आ रही है, अगर इनको यूज़ करेंगे तो आपको ये डाउनलोड नहीं करने देंगे। या अगर डाउनलोड इमेज हो भी जाती है तो Canva का जो है वो वहाँ पे लोगो आ रहा होगा। तो आप लोगों ने इस चीज़ को मेक श्योर करना है, जो भी एलिमेंट आप लोग जो है वो लगाएंगे उसके साथ ये डॉलर अमाउंट या क्राउन नहीं आना चाहिए। और जैसे एग्जांपल मैंने अभी रिसेंटली ये यूज़ किया था, इसको अगर मैं दोबारा यूज़ करना चाहूँ, इसको क्लिक कर दिया और जितना इसको जो है वो आप लोग सेट करना चाहें वो कर सकते हैं। मैंने इसको जो है वो इसकी सेटिंग कर दी। आप पे डिपेंड करता है जहाँ पे आपको लग रहा हो कि ये अच्छा लगेगा वहाँ पे लगा सकते हैं। प्लस मैं गूगल के ऊपर आता हूँ, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ आके हंड्रेड परसेंट कस्टमर सेटिस्फेक्शन, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लोगों ने जो है वो लगाया होता है। तो ये यहाँ पे आ रहा है कस्टमर सेटिस्फेक्शन लोगो। ट्राई करें आपको जो है वो पीएनजी जो है वो मिल जाए। आ, तो अब ये जैसे एग्जांपल मैं इमेजेस में आया और ये यहाँ पे कुछ आ, मेरे पास जो है वो लोगोस वगैरह जो है वो आ रहे हैं। तो आप लोग इसमें से ट्राई करें, आपको अगर आ, कोई भी पीएनजी फॉर्मेट जो है वो मिल जाता है। मैं अभी इसमें से चेक करता हूँ कौन सा पीएनजी मेरे पास जो है वो अवेलेबल है। पीएनजी बेसिकली वो इमेजेस होती हैं जिनके बैकग्राउंड जो है वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, तो उनको हम लोग कहीं पे भी जो है वो आ, सेट कर सकते हैं और उनका जो बैकग्राउंड होगा वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो मैं अभी इसको जो है वो डाउनलोड करता हूँ और डाउनलोड में सेव पिक्स, उसके बाद Canva पे दोबारा आ जाएं आप लोग, अपलोड इमेज में आ जाएं। आ, ये इसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट नहीं है, तो आप लोग जो है वो थोड़ी सी सर्च करेंगे। अभी मैं क्योंकि रैंडमली चीज़ें जो है वो ऐड कर रहा हूँ तो इसलिए आ, मुझे मैं चेक कर लेता हूँ पहले, अगर मेरे मुझे कोई चीज़ जो है वो मिल जाती है जिसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट हो। ओके जी, काफ़ी सर्चिस के बाद मुझे जो है वो एक पीएनजी मिल गई है जिसमें लाइक आप लोग देख सकते हैं सेटिस्फेक्शन गारंटेड हंड्रेड परसेंट जो है वो आ रहा है। आ, तो उसको मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे पास जो है वो मेन कैनवस में ये इमेज जो है वो आ चुकी है। अब इसको मैं क्या करता हूँ, एक जगह पे जो है वो साइड पे लगा लेता हूँ। उसके बाद इसको आपने सेट कर देना है, या इसको मैं ऊपर ले जाता हूँ और ये बैज जो है वो यहाँ पे लगा देता हूँ।
अच्छा जी, उसके बाद अब मेन चीज़ जो है वो हमारी जो कि हम लोगों ने इसमें ऐड करनी है वो है कि लाइक सर्विसेज। अगर आप लोग जो है वो फाइवर पे जाएं और फाइवर पे डिफरेंट इमेजेस वगैरह सर्च करें तो उन्होंने लोगों ने अपनी गिग इमेजेस में मुख्तलिफ़ किस्म की डिस्क्रिप्शंस वगैरह जो है वो लिखी होती हैं। तो ये अब आप पे डिपेंड करता है आप लोग एलिमेंट्स लगाना चाहते हैं या नहीं लगाना चाहते। यहाँ एलिमेंट्स में ये मुख्तलिफ बहुत अच्छे अच्छे एलिमेंट्स पड़े हुए हैं, ग्रिड्स पड़ी हुई हैं, शेप्स, फ्रेम्स वगैरह पड़े हुए हैं, जिनको आप लोग यूज़ करते हुए अपनी गिग इमेजेस जो है वो बना सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, लाइक रिसेंटली मैंने अभी ये यूज़ किया था, ये काफ़ी अच्छा एक बेसिकली एलिमेंट है जिसको आप लोग आ, भी जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली आपने इसमें जो है वो करना क्या है, मुख्तलिफ सर्विसेज जो है वो लिख के लगाना चाहें तो आप लोग जो है वो आ, इसमें जो है वो लगा सकते हैं। तो इसको बेशक आप लोग ट्रांसपेरेंट कर लें अगर करना चाहते हैं, ताकि जो भी बैकग्राउंड में चीज़ होगी वो आपको नज़र आएगी। उसके बाद इसी को आप लोग कॉपी पेस्ट करके इसकी सेटिंग कर लें। तो कंट्रोल सी और कंट्रोल वी, इस तरह आपके पास ये डिफरेंट एलिमेंट्स जो है वो बनते चले जाएंगे। Again control C control V कर लें और इनकी आप लोगों ने सेटिंग कर लेनी है। तो अभी बेसिकली जो है वो मैंने क्या किया है, मैंने ये चार एलिमेंट्स जो है वो कॉपी पेस्ट करके जो है वो ऊपर नीचे लगा लिए हैं। अब नेक्स्ट मेरा जो है वो टास्क है इनके ऊपर जो है वो टेक्स्ट लिख दूं ताकि जो भी सर्विसेज हैं वो अच्छे तरीके से जो है वो मैं बता सकूं कि कौन कौन सी सर्विसेज जो है वो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आप लोग सिंपल ये टेक्स्ट के ऊपर आएंगे, यहाँ पे मुख्तलिफ ये टेक्स्ट के जो है वो डिज़ाइंस बेसिकली जो है वो आपके पास आ रहे हैं। तो आप लोग अपनी पसंद के डिज़ाइंस चूज़ कर सकते हैं। मैं एक चीज़ रिकमेंड करूंगा, ज़्यादा स्टाइलिश वगैरह इसलिए टेक्स्ट वगैरह ना रखें क्योंकि बाज़ औक़ात कुछ लोगों को वो पढ़ने में परेशानी होती है या लाइक ओल्ड फैशन लोग जो हैं वो उन चीज़ों को पसंद नहीं करते। तो मैं एज अ सब हेडिंग्स जो है वो यूज़ कर रहा हूँ और उसके बाद इन टेक्स्ट को जो है वो लिखने के बाद यहाँ पे इन बॉक्स इन एलिमेंट्स के ऊपर बेसिकली जो है वो लगाऊंगा। तो फर्स्ट मेरे पास लाइक मैं लिख देता हूँ क्रिएशन एंड ऑप्टिमाइजेशन। इस तरह से आप लोग पहले पॉइंट्स जो है वो ऐड कर लें और फिर उसके बाद उनको ड्रैग एंड ड्रॉप करके जो है वो इन पे लगा सकते हैं, जो कि मैं अभी जो है वो करने जा रहा हूँ।